2024 के अंत तक nitish kumar की पार्टी जनता दल यूनाइटेड खत्म हो जाएगी। यह Modi की गारंटी नहीं बल्कि tejashwi yadav की गारंटी है, आप लिख कर रख लीजिए। ऐसा हम नहीं बल्कि बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम और आरजेडी नेता tejashwi yadav ने airport पर कहा है। देखिए, बिहार में चुनाव का मौसम चल रहा है और लगातार tejashwi yadav एक दिन में कई जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। बिहार के नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav को गंभीर चोट लगने के बावजूद लगातार जनसभा पर जनसभा कर रहे हैं। tejashwi yadav ने पटना airport पर आते ही साफ तौर पर कह दिया कि 2024 के अंत तक जनता दल यूनाइटेड खत्म हो जाएगी। यह Modi की गारंटी नहीं बल्कि tejashwi yadav की गारंटी है, आप लिख कर रख लीजिए। देखिए, tejashwi yadav, आपको मालूम है कि कुछ दिन पहले तक, कुछ महीने पहले तक tejashwi yadav और nitish kumar की सरकार थी और अचानक nitish kumar महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए में चले गए। उसके बाद से nitish kumar tejashwi yadav पर बयानबाजी कर रहे हैं और tejashwi yadav nitish kumar पर। लेकिन इन सबों के बीच lok sabha chunav में भी लगातार एक दूसरे पर हमलावर दिख रहे हैं। कभी nitish kumar tejashwi yadav को टारगेट कर रहे हैं तो tejashwi yadav nitish kumar को टारगेट कर रहे हैं। लेकिन आज जो tejashwi yadav ने बात बोला उसके बाद से अब चर्चा तेज हो गई है कि tejashwi yadav ने साफ तौर पर कह दिया है कि जनता दल यूनाइटेड 2024 के अंत तक खत्म हो जाएगी। यह तेजस्वी की गारंटी है। देखिए, 40 लोकसभा सीट वाला बिहार दो चरण का चुनाव संपन्न हो चुका है। तीसरे चरण का चुनाव 7 मई को है और लगातार आप कह सकते हैं कि धुआंधार प्रचार प्रसार हो रहा है। क्षेत्र में नेताजी लोग खूब वादे कर रहे हैं और चाहे एनडीए के नेता हो या फिर महागठबंधन के, अपने अपने क्षेत्र में घूम रहे हैं, प्रत्याशी को मजबूत करने में लगे हैं और लगातार जनसभा कर रहे हैं। लेकिन आज तीसरे चरण के प्रचार प्रसार का आखिरी दिन है और तेजस्वी जब प्रचार करके लौट रहे थे तो पटना airport पर उन्होंने ऐसा बात बोल दिया जिसके बाद अब चर्चा और तेज हो गई है। आपको मालूम है कि tejashwi yadav और मुकेश सहनी एक साथ मिलकर बिहार के अभी तक तीसरे चरण के जो चुनाव है लगातार 100 से अधिक जनसभा को संबोधित कर चुके हैं।
और तेजस्वी लगातार बीजेपी पर हमलावर दिख रहे हैं, चाहे बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar हो, चाहे केंद्र के narendra modi सरकार हो। तेजस्वी खुले मंच से खूब गरज रहे हैं और जिस तरीके से रोजगार और नौकरी के मुद्दा उठा रहे हैं, उससे साफ जाहिर हो रहा है कि tejashwi yadav का जो सोच है वह उनके भाषण से दर्शाता है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।